नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है और अब हर एक पार्टी से बड़ी बड़ी खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। ताजा खबर, अंदर की खबर निकलकर आ रही है भारतीय जनता पार्टी के खेमे से, यानी NDA के खेमे से। कहा यह जा रहा है कि NDA के सहयोगी दल यानी कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जिन गठबंधन हुआ है, जो गठबंधन किया है जिन पार्टियों ने उत्तर प्रदेश में, वो नाराज दिखाई दे रही हैं। कौन-कौन नाराज है और क्यों बात दिल्ली तक पहुंच गई है, क्यों यहां पर अब अमित शाह से मिलने की बात कही जा रही है और किसने कही है ये बात, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं, समझाने जा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सीट बंटवारे को लेकर NDA से खबर आ रही है कि यहां पर जो सहयोगी दल हैं संजय निषाद और जयंत चौधरी, वो दोनों नाराज दिखाई दे रहे हैं। दरअसल दोस्तों, उपचुनाव को लेकर कोर कमेटी की बैठक हुई है और उसमें 10 सीटों में से 9 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी खुद चुनाव लड़ेगी, ये तय किया गया है। एक सीट जो है वो आरएलडी के खाते में जाएगी, उस सीट को आरएलडी को दिया जाएगा। वो सीट है पश्चिमी उत्तर प्रदेश की मीरापुर सीट। 2022 का चुनाव जब हुआ था तो मीरापुर सीट पर यहां पर आरएलडी का कब्जा था, जयंत चौधरी की पार्टी का कब्जा था। हालांकि दोस्तों आप भूलिएगा मत, इस सीट पर 2022 में समाजवादी पार्टी के गठबंधन के साथ आरएलडी जीती थी। हालांकि अभी जो सीटों के बंटवारे का जो मोटा-मोटा अभी यहां पर खबर निकल कर आ रही है, खाका तैयार किया गया है, उस, उसके मुताबिक 9 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ेगी और एक सीट अब दी जा रही है, छोड़ी जा रही है आरएलडी के लिए। ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। लेकिन इन सब के बीच में, इस फैसले के बीच में संजय निषाद, जिन्होंने मुंह फुला लिया है, संजय निषाद राज्य सरकार में मंत्री भी हैं, उनकी तरफ से कई सारे बयान भी निकलकर सामने आ गए हैं। बड़ी बात कह दी गई है, कैबिनेट मंत्री, उन्होंने नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा है कि निषाद पार्टी को कटहरी और मझवा सीट चाहिए। तो दो सीटों की डिमांड यहां पर संजय निषाद करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बेहद गुस्से में, बेहद नाराज दिखाई दे रहे हैं। निषाद पार्टी, संजय निषाद दो सीटों पर अपने सिंबल पर चुनाव लड़ना चाहते हैं और खुलकर बीजेपी के सामने उन्होंने ये बात रख दी है। आ, लेकिन बीजेपी हाईकमान की ओर से संजय निषाद को आ, संदेश में यह साफ कर दिया गया है कि बीजेपी उन्हें मंझवा सीट तो दे देगी, लेकिन अपने सिंबल पर, यानी कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि संजय निषाद एक सीट ले लें, वो सीट है मझवा सीट, और उस सीट पर चुनाव भी लड़ लें, लेकिन सिंबल होगा भारतीय जनता पार्टी का, यानी कि संजय निषाद अपने सिंबल पर चुनाव नहीं लड़ें, ये कहा गया है बीजेपी की ओर से। उसके जवाब में संजय निषाद ने कहा है कि वो हरगिज तैयार नहीं है। उनका कहना है कि बिना सिंबल के कार्यकर्ता मोबिलाइज नहीं होंगे और इन दो सीटों पर हमारा हक बनता है। संजय निषाद कह रहे हैं ये दोनों सीटें हैं जिन पर हमारा हक बनता है। संजय निषाद ने कहा है कि मैं कम से कम मझवा सीट से कोई समझौता नहीं करूंगा, अगर वो सीट हमें नहीं मिलेगी तो हम गठबंधन में रहकर क्या करेंगे, ये बात उनकी तरफ से कही गई है। मैं कैसे अपने लोगों और कार्यकर्ताओं को समझाऊंगा।
2022 विधानसभा चुनाव में निषाद पार्टी कटेहरी और मंझवा दोनों सीटों पर चुनाव लड़ी थी। इसमें से एक सीट पर जीत मिली थी, मंझवा सीट पर जीत हासिल हुई थी और एक सीट हार गई थी। अपने सिंबल पर पिछली बार चुनाव लड़े थे संजय निषाद, इसलिए कह रहे हैं, दावा ठोक रहे हैं कि ये सीट हमें चाहिए, दोनों सीटें हमें चाहिए और इस पर हम अपने सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे। इसके बाद संजय निषाद ने कहा है कि मैं अब गृह मंत्री अमित शाह से अपना दुख कहूंगा। मैंने अमित शाह जी से मिलने का समय मांगा है और उन्होंने कहा है कि जल्द ही उनकी मुलाकात हो जाएगी, अब उन्हीं से अपनी बात कहूंगा। संजय निषाद ने कहा कि हम मंझवा सीट पर कोई समझौता नहीं करेंगे। तो दोस्तों, ये बड़ी खबर निकल कर आई है भारतीय जनता पार्टी के खेमे से, NDA के खेमे से कि उनके जो सहयोगी दल है वो नाराज होते दिखाई दे रहे हैं, सीट बंटवारों को लेकर नाराज होते दिखाई दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी कतई मूड में नहीं है कि एक भी सीट किसी और को दी जाए सिवाय आरएलडी को छोड़कर। आरएलडी की क्या खबर है दोस्तों, वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले दिल्ली में बीजेपी कोर कमेटी की बैठक हुई है और उसमें फैसला लिया गया है। बैठक में दोनों डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक और भूपेंद्र चौधरी को संजय निषाद से बात करने की जिम्मेदारी दी गई थी, उन्हें समझाने को कहा गया था। तो संजय निषाद के मान मनोबल शुरू हो गई है। केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सीएम है, ब्रजेश पाठक डिप्टी सीएम हैं, प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी हैं, जिनको ये जिम्मेदारी दे दी गई कि आप संजय निषाद से बातचीत कीजिए, उनको समझाने की कोशिश कीजिए। लेकिन संजय निषाद जिस तरीके से बयान दे रहे हैं, कहीं से कहीं तक लगता नहीं है कि संजय निषाद मानने के मूड में हैं। दोस्तों, एक अंदर की खबर और आ रही है। कहा यह जा रहा है कि संजय निषाद मंझवा सीट के अलावा कटेहरी सीट मांग रहे हैं और कटेहरी सीट पर कटेहरी सीट पर वो जिद छोड़ सकते हैं, कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। अगर बीजेपी उन्हें मंझवा सीट चुनाव लड़ने के लिए देती है तो निषाद पार्टी के सिंबल पर वो अब वहां पर अपने सिंबल पर चुनाव लड़ लेंगे, लेकिन कटेहरी सीट पर ध्यान नहीं देंगे, छोड़ देंगे। संजय निषाद ने इस संबंध में बीजेपी हाईकमान से मुलाकात का मन बना लिया, जैसा कि हमने आपको बताया है। अब आखिरी फैसला अमित शाह की तरफ से लिया जाएगा। संजय निषाद ने कहा है कि वो इस बारे में यूपी के नेताओं से बात करने के पक्ष में नहीं है। तो संजय निषाद उत्तर प्रदेश के नेताओं से इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहते हैं, सीधे दिल्ली जाना चाहते हैं और अमित शाह से मुलाकात करना चाहते हैं। एक और बड़ी खबर निकलकर दोस्तों आई है, ये आ रही है कि मीरापुर सीट जयंत चौधरी को दे देगी भारतीय जनता पार्टी, लेकिन जयंत चौधरी दो सीटों की मांग रख रहे थे। अलीगढ़ की खैर सीट भी जयंत चौधरी चाहते थे कि उनके खाते में जाए। NDA गठबंधन में आरएलडी के सिंबल पर एक सीट मीरापुर, दूसरी खैर सीट वो भी चाहते हैं। तो कहा यह जा रहा है कि जयंत चौधरी भी अब इससे नाराज दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों एक बड़ी खबर यह निकल कर आई है कि दिल्ली में एक बड़ी बैठक हुई है और वहां से एक निर्देश जारी किए गए हैं। वो निर्देश ये है कि जहां जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की रैली होगी वहां वहां पर दोनों डेप्यूटी सीएम भी मंच पर एक साथ दिखाई देंगे। दरअसल दोस्तों पिछले हमने 2024 के चुनाव में देखा, लोकसभा चुनाव में देखा, एक खबर खूब तेजी के साथ फैली कि दोनों डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री के बीच में बन नहीं रही है, सद नहीं रही है और तलवारें खींची हुई हैं, आपस में सामंजस्य नहीं बैठ रहा है, तो इसका असर भी आगे आने वाले वक्त में हुआ और रिजल्ट में भी देखने को मिला। कहा यह भी गया कि चुनाव के बाद जो है मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कोई और बैठेगा, मुख्यमंत्री बदल दिया जाएगा। इसका नुकसान भी भारतीय जनता पार्टी को झेलना पड़ा। तो ऐसे में दिल्ली से एक निर्देश जारी कर दिया गया है और कह दिया गया है कि दोनों डेप्यूटी सीएम मुख्यमंत्री के साथ एक मंच पर दिखाई दें, जिससे कि एक मैसेज जाए कि सब कुछ ठीक चल रहा है, ऑल is well है। लेकिन दोस्तों, क्या वाकई पर्दे के पीछे ऑल is well है? क्या वाकई यहाँ पर कोई लड़ाई नहीं है? क्या केशव मौर्य जब आएंगे मंच पर तो क्या बोलेंगे मुख्यमंत्री के सामने, ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। तो बीजेपी की तरफ से तैयारियां की जा रही है, एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि वो आ, सब साथ साथ हैं, डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री के बीच में, यानी केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, इनके बीच में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, कोई यहाँ पर गलत फहमी नहीं है। ये मैसेज देने की जरूर कोशिश की जाएगी। आने वाले समय में जब रैलियां और ज्यादा बढ़ेंगी, मंच पर सभी नेता एक साथ दिखाई देंगे और एक मैसेज देने की कोशिश करेंगे। लेकिन इन सब के बीच में देखना बहुत दिलचस्प होगा कि संजय निषाद जो कि NDA का हिस्सा हैं, अगर उनको सीट नहीं देती है भारतीय जनता पार्टी तो उनकी तरफ से क्या रुख अख्तियार किया जाता है। और हर किसी को इंतजार है जयंत चौधरी के ऑफिशियल स्टेटमेंट का कि उनका जो आधिकारिक बयान होता है वो क्या कुछ निकल कर आता है, अगर उनको केवल एक सीट दी जाती है तो। बहुत शुक्रिया दोस्तों।